नमस्कार, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में, जहां हम आपको बताएंगे राजा Porus के बारे में, उनके प्रारंभिक जीवन के बारे में, उनकी जाति के बारे में, उनके परिवार के बारे में, उनकी लड़ाई के बारे में और उनके पुत्र के बारे में। साथ ही साथ वो क्यों थे महान और शक्तिशाली नेता, ये भी इस वीडियो के जरिए आप जानेंगे। राजा Porus. राजा Porus का राज्य पंजाब में झेलम से लेकर चेनाब नदी तक फैला हुआ था। वर्तमान लाहौर के आसपास इसकी राजधानी थी, जिनका साम्राज्य पंजाब में झेलम और चिनाब नदियों तक और उपनिवेश हाइपसिस तक फैला हुआ था। Porus ने हाइडास्पेस की लड़ाई में अलेक्जेंडर ग्रेट के साथ लड़ाई की। Porus का साम्राज्य विशालकाय था। महाराजा Porus सिंध पंजाब सहित एक बहुत बड़े भूभाग के स्वामी थे। Porus का साम्राज्य झेलम और चिनाब नदियों के बीच स्थित था। उल्लेखनीय है कि इस क्षेत्र में रहने वाले खोखरों ने राजपूत सम्राट पृथ्वीराज चौहान की हत्या का बदला लेने के लिए मोहम्मद गौरी को मौत के घाट उतार दिया था। Porus अपनी बहादुरी के लिए विख्यात था। उसने उन सभी के समर्थन से अपने साम्राज्य का निर्माण किया था जिन्होंने कुकरायनों पर उसके नेतृत्व को स्वीकार कर लिया था। जब सिकंदर हिंदुस्तान आया और झेलम के समीप Porus के साथ उसका संघर्ष हुआ, तब Porus को खुकियार्नों का भरपूर समर्थन मिला था। इस तरह Porus उनका शक्तिशाली नेता बन गया। सिंधु और झेलम को पार किए बगैर Porus के राज्य में पैर रखना मुश्किल था। राजा Porus अपने क्षेत्र की प्राकृतिक स्थिति, भूगोल और झेलम नदी की प्रकृति से अच्छी तरह से वाकिफ थे। महाराजा Porus सिंध पंजाब सहित एक बहुत बड़े भूभाग के स्वामी थे। पुरु ने इस बात का पता लगाने की कोशिश नहीं की कि यवन सेना की शक्ति का रहस्य क्या है। यवन सेना का मुख्य बल उसके द्रुतगामी अश्वराही तथा घोड़ों पर सवार फुर्तीले तीरंदाज थे। इतिहासकार मानते हैं कि पुरु को अपनी वीरता और हस्ती सेना पर विश्वास था, लेकिन उसने अलेक्जेंडर the great को झेलम नदी पार करने से नहीं रोका और यही उसकी भूल थी। लेकिन इतिहासकार ये नहीं जानते कि झेलम नदी के इस पार आने के बाद अलेक्जेंडर the great बुरी तरह से फंस गया था, क्योंकि नदी पार करने के बाद नदी में बाढ़ आ गई थी। जब अलेक्जेंडर the great ने आक्रमण किया तो उसका गांधार तक्षशिला के राजा आम्भी ने स्वागत किया और आम्भी ने सिकंदर की गुप्त रूप से सहायता की।
आम्भी राजा Porus को अपना दुश्मन समझता था। सिकंदर ने Porus के पास एक संदेश भिजवाया जिसमें उसने Porus से सिकंदर के समक्ष समर्पण करने की बात लिखी थी, लेकिन Porus ने तब अलेक्जेंडर the great की अधीनता स्वीकार नहीं की। जासूसों और धूर्तता के बल पर अलेक्जेंडर the great के सरदार युद्ध जीतने के प्रति पूर्णतः विश्वस्त थे। राजा पुरु के शत्रु लालची आम्भी की सेना लेकर अलेक्जेंडर the great ने झेलम पार की। राजा पुरु, जिसको स्वयं यवनी सात फुट से ऊपर को बताते हैं, अपनी शक्तिशाली गजसेना के साथ यवनी सेना पर टूट पड़े। Porus की हस्ती सेना ने यूनानियों का जिस भयंकर रूप से संहार किया था, उससे सिकंदर और उसके सैनिक आतंकित हो उठे थे। भारतीयों के पास विदेशी को मार भगाने की हर नागरिक के हट शक्तिशाली गजसेना के अलावा कुछ अनदेखे हथियार भी थे, जैसे सात फुटा भाला, जिससे एक ही सैनिक कई कई शत्रु सैनिकों और घोड़े सहित घुड़सवार सैनिकों को भी मार गिरा सकता था। इस युद्ध में पहले दिन ही सिकंदर की सेना को जमकर टक्कर मिली। सिकंदर की सेना के कई वीर सैनिक हताहत हुए। यवनी सरदारों के भयांक्रांत होने के बावजूद सिकंदर अपने हट पर अड़ा रहा और अपनी विशिष्ट अंगरक्षक एवं अंततः प्रतिरक्षा टुकड़ी को लेकर वो बीच युद्ध क्षेत्र में घुस गया। कोई भी भारतीय सेनापति हाथियों पर होने के कारण उन तक कोई खतरा नहीं हो सकता था। राजा की तो बहुत दूर की बात है। राजा पुरु के भाई अमर ने सिकंदर के घोड़े बुकी फाइल्स यानी कि संस्कृत भवक पाली को अपने भाले से मार डाला और सिकंदर को जमीन पर गिरा दिया। ऐसा यूनानी सेना ने अपने सारे युद्धकाल में कभी होते हुए नहीं देखा था। सिकंदर जमीन पर गिरा तो सामने राजा पुरु तलवार लिए सामने खड़ा था। सिकंदर बस पल भर का मेहमान था कि तभी राजा पुरु ठिठक गया। ये डर नहीं था, शायद ये आर्य राजा का शास्त्र धर्म था। बहरहाल तभी सिकंदर के अंगरक्षक उसे तेजी से वहां से भगा ले गए। Porus का प्रारंभिक जीवन। अब जबकि Porus की कहानी ग्रीक इतिहास में दर्ज है, उसके प्रारंभिक जीवन के बारे में ज्यादा जानकारी नहीं है। इसके अलावा कि वो एक बहादुर पुरु राजा था। उनका जन्म वर्ष अभी भी ज्ञात नहीं है, लेकिन अब जब से उन्होंने मई तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व में हाइडेस्पेस की लड़ाई लड़ी और तीन सौ चालीस ईसा पूर्व से तीन सौ इक्कीस ईसा पूर्व के बीच शासन किया। उनके समकालीन महापद्म नंदा थे, जो उनसे थोड़े बड़े हो सकते थे क्योंकि उन्होंने नंदा की स्थापना की थी। साम्राज्य पाँच साल पहले तीन सौ पैंतालीस ईसा पूर्व और बाद में मगध साम्राज्य के उनके पुत्र धनानंदा को चंद्रगुप्त मौर्य ने तीन सौ इक्कीस के आसपास हराया था। चूंकि Porus केवल तीस हजार पैदल सेना, चालीस हजार घुड़सवार सेना और पचासी युद्ध हाथियों के साथ सिकंदर महान के साथ लड़ने के लिए गया था, जब धना नंदा के पास बीस हजार पैदल सेना, अस्सी हजार घुड़सवार सेना और छह हजार युद्ध हाथी शामिल थे। हमें पता चलता है कि Porus और उसका राज्य दोनों नंद साम्राज्य की तुलना में बहुत कमजोर और नाम मात्र का था। Porus की जाति। Porus की जाति संबंधित उल्लेख किसी भी ग्रंथ में नहीं मिलता। इतिहास में Porus तथा अलेक्जेंडर का युद्ध भारत में एक घटना बनकर रह गया, जिसका उल्लेख इतिहास में एक झलक भर है। ऐसी बहुत सारी घटनाएं इतिहास में हो जाती है, परंतु वो इतिहास में लेखकों का अधिक ध्यान आकर्षित नहीं करती। पुरातन Porus के वंशधारों तथा उसके समान वर्षों से संबंधित लोगों की खोज होनी चाहिए। इतिहास इस विषय में मौन है कि Porus क्षत्रिय वर्ण में कौन जाति का था। Porus के नाम के साथ पौरव उपाधि लगाने से ये तो स्पष्ट है कि वो पुरुवंशी था, किंतु जाति की गहराई में जाने के लिए ईसवी पूर्व के इतिहास में पाई जाने वाली जातियों में उसके वंशजों का अन्वेषण किए जाने से जाट क्षत्रिय में आज भी पोरसवाल विद्यमान है, जिनको Porus के नाम पर अपना पूर्वज होने के लिए आज भी अभिमान है। पौरव शब्द में व हटाकर ग्रीक उस औस जोड़ने से Porus तथा बदलकर Porus बना। Porus में वॉल प्रत्यय जोड़ने पर पौरसवाल अथवा परसवाल बन गया। वाल या वाला का अर्थ है प्रथम शब्द से संबंधित, जैसे कर्णवाल कर्ण से संबंधित है। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आप हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।